अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको white sauce बनाना सिखाऊंगी और बहुत ही मज़ेदार बनती है और इसमें बिल्कुल चीज़ जैसा टेस्ट आता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मक्खन है, टू टेबल स्पून मेल्ट किया हुआ है, टू टेबल स्पून मैदा है, थोड़ी सी काली मिर्च और नमक है और ये थोड़ी सी चीज़ है। चीज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। तो एक कप दूध है। तो अब मैं इस तरह से करूँगी कि इस मक्खन को पहले मैं मेल्ट करूँगी, अच्छी तरह से
इसको अच्छी तरह से मैं मेल्ट करूँगी ताकि ये अच्छी तरह से इसमें जो
घी है अच्छी तरह से बन जाए। मक्खन में क्योंकि थोड़ी बहुत लस्सी होती है, जो कि अगर मैं इसमें डायरेक्ट मैदा डाल दूँगी तो मैदे की गुठलियाँ बनेंगी, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा इसको अच्छी तरह से भुनाई करूँगी इसकी। इसी white sauce को मैं इस्तेमाल करके तो अपनी अगली वीडियो में बहुत अच्छे से सैंडविच बनाना सिखाऊंगी। इस white sauce को आप बर्गर में इस्तेमाल कर सकते हैं, मिनी पिज़्ज़ा में इस्तेमाल कर सकते हैं, सैंडविच में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अब तकरीबन जो मक्खन है वो घी बन चुका है, लेकिन मक्खन ही इस्तेमाल करना है, घी नहीं करना, देसी घी, मक्खन इस्तेमाल करना है। अब इसमें मैंने मैदा ऐड कर दिया है, टू टेबल स्पून है। तो अच्छी तरह इसकी भुनाई करूँगी यहाँ तक कि ये थोड़ा थोड़ा सुर्ख हो जाए। इसमें एक से डेढ़ कप मैं पानी दूध का इस्तेमाल करूँगी। दूध ही डालना है, पानी नहीं डालना। आप इसमें से चीज़ स्किप कर सकते हैं, लेकिन मक्खन, मैदा और दूध स्किप नहीं कर सकते। ब्लैक पेपर और सॉल्ट भी हस्ब ज़रूरत आप डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। इसका कलर गोल्डन हो चुका है। अब मैं इसमें एक कप दूध ऐड करूँगी, पहले थोड़ा सा करूँगी, फिर इसके बाद और ज़्यादा करूँगी, थोड़ा थोड़ा करके इसमें मैं सारा डाल दूँगी। पकने के बाद इसमें ब्लैक पेपर और काली मिर्च और ब्लैक पेपर और नमक डाल दूँगी इसमें, और अब इसमें चीज़ ऐड कर दूँगी। ये बहुत जल्दी से झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। ये देख सकते हैं इसमें इसकी तारें देखें, बिल्कुल जैसे चीज़ की तारें बनती हैं ऐसे बन रही हैं। इसको जब मैं उसमें इस्तेमाल करूँगी सैंडविच में तो बहुत ही अच्छी इसकी लुक आएगी। तो ये देख सकते हैं ये तकरीबन तैयार है। अब मैं इसको किसी बॉल में निकाल लूँगी। इसमें थोड़ा सा मैंने दूध और ऐड कर दिया है, मुझे थोड़ी ज़्यादा थिक लग रही थी तो इस वजह से मैंने थोड़ा सा दूध इसमें और ऐड कर दिया है। ये देख सकते हैं चीज़ की वजह से इसमें बहुत सारी तारें बन रही हैं। अगर आप चीज़ में नहीं ऐड करेंगे तो ये तारे नहीं बनेंगे, लेकिन इसके टेस्ट पर कोई फ़र्क नहीं आएगा, इसका टेस्ट चीज़ की तरह का ही होगा। अब मैं इसको बॉल में निकाल लूँगी।
ये देख सकते हैं, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और मेरी अगली वीडियो आने तक के लिए अल्लाह हाफिज़।